चोरीव नकब जनी की अंतरराज्जी गैंग का परदाफाश करते हुए, प्रताप नगर थाना पुलिस ने पांच सदस्यों को गिरफतार करने में सफलता हासिल की है। आरोपी घरों की चोरी फैक्टरी, गोदाम से सक्रैप की चोरी और ट्रांस्पोर्ट चोरी कर तांबा निकालने की 806 वारदातों में शामिल थे। उनके कबजे से करीब 25 डीपी से चोरी किया तांबा वह 1200 किलो ग्राम लोहे और स्टील का स्क्रैप जप्त किया है। SP भवन भूशन यादव ने बताया कि लगातार हो रही चोरियों को देखते हुए टीम का गठन किया गया। टीम को जरिये मुखबिर की सूचना मिली थी कि एक गैंग गाव में और आबादी से दूर लगी DP को नीचे गिर कर उनमें ताबा चोरी करते थे। इस गैंग के सदस्य लोहे तथा स्टील के कबाड़ियों के गोदाम के भी ताले तोड़ कर कबाड़ चुराते थे। इसके अलावा सुनसान इलाकों में स्थित मकान के ताले तोड़ कर उसमें चोरियां करते थे। पुलिस ने बताया कि यह गैंग अधिकतर मामलों में गुजरात नंबर की पिकप गाड़ी का इस्थेमाल करती थी और चोरी कर माल इसी गाड़ी से लेकर फरार हो जाती थी। तो एक संदिग्ध पिकप नजर आई जिसको टीम ने रोकने का प्रयास किया तो पुलिस की टीम को देख कर आरोपी गाड़ी को भागने लगे लेकिन पुलिस ने बैरिकेड लगा कर पकड़ी डी डी एच लिया। अंति लाल पुत्र भंवरलाल कालबेलिया वननाथ द्वारा के कजलियावास निवासी सोमनाथ पुत्र जीवननाथ चोहान को गिरफतार किया। आरोपियों ने पूछताच में बताया कि राज समंद चित्तोर भिलवाडा सहित अलग-अलग जगह से 80 डीपी से कौपर चोरी जबकि 20 मकान के ताले तोड़ कर सोने चांदी के आभूशन में नगदी चोरी की है। इसके अलावा पंदरह कबार के गोदाम से लोहे स्टील का स्क्रैप चोरी करना स्विकार किया है। आरोपि इलाकों में सूने मकान की दीन में रेकी करते थे और रात्री के समय उसको ताले तोड़ कर चोरी को अंजाम देते थे।